हलो एंड वेलकम बैक मेरे प्यारे बच्चों मैं आपको जम्मू किश्मीर का जीके पढ़ा रहा था तो इसमें मैंने आपको ancient history, medieval history, modern history ऐसे लिख दिया था इसके इलावा ancient history में मैंने आपको कारकोटाई डैनस्टी पढ़ा दी थी उसके बाद जरा मुझे आफी समय दर काम पढ़ गया तो हमने कुछ देर के रिए लेक्चर रोक दिये अब हम पढ़ेंगे उत्पाला डैनस्टी फिर गुपता डैनस्टी लोहारा डैनस्टी डाउनफाल आफ हिंदू रूलर्ज medieval history में Muslim ruling कश्मीर सुल्तान जैनुलाबिदीन और modern history में सिक रूल और डोगरा रूल ठीक है ये पढ़ने के बाद और अगर आप lecture sequence में सुन रहे हैं तो यहाँ पे ये मैंने आपको कारकोटा डैनस्टी पढ़ा दी हुई है ठीक है अब मैं उमीद करता हूँ कि आपने ये लिखा है अब हम आगे चलते हैं कारकोटा डैनस्टी हो गई खतम ठीक है जी तो notes बना रहे हैं आप चलते हैं आगे अब लिखो दूसरे नंबर पे जो भी बच्चा में से नया है जिसने पहले वाले lecture नहीं पड़े वो पहले शुरू वाले lecture पड़े उसके बाद यहाँ से continue करे और इसके अलावा में आपको वर्ल्ड का जीके भी पढ़ाऊंगा तो चलिए start करते हैं प्यार के साथ लिखो कारकोटाई dynasty के बाद दूसरे नंबर पे आ गई उतपाला डैनस्टी टाइम पीरिड में मैंने आपको लिखा दिया हुआ है 855 से लेके 949 AD तक उत्पाला डैनस्टी उत्पाला डैनस्टी का founder founder कौन है हर डैनस्टी में आपने founder भी याद रखना है और हर डैनस्टी में आपने great ruler भी याद रखना है founder वाज अवंती वर्मन कारकोटाई डैनस्टी का founder कौन है आपको color दिख रहा है पता नहीं या नहीं चलो कारकोटाई डैनस्टी का founder कौन है अवंती वर्मन कारकोटाई डैनस्टी का great leader कौन है ये भी अवंती वर्मन ग्रेट लीडर भी अवंती वर्मन और founder भी अवंती वर्मन की achievement क्या है अवंती वर्मन की achievement कि इन्होंने क्या क्या बनाया है कि ठोड़ा हैंग हो गया है रुकते हैं अवंती वर्मन अवंती वर्मन ने क्या क्या बनाया एक तो इन्होंने सिटी बनाई अवंती पुरा अचीवमेंट नंबर वन इन्होंने बनाया अवंती पुरा अवंती पुरा सिटी आन जेहलम रीवर और क्या बनाया इन्होंने इन्होंने बनाया इमबैंकमिंट इमबैंकमिंट का मतलब होता है ऐसे चारदवारी आन महापदमा इमबैंकमिंट आन महापदमा अगर आपने शुरू वाले लेक्चर अच्छे से पड़े हैं तो बताओ महापदमा किस लेक को बोला जाता है यह गुलर लेक चलो यह मैंने आपको बताया कश्मीर की दूसरी डाइनस्टी उतपाला डाइनस्टी टाइम पिरिड आठ सो पच्पन से 949 फाउंडर एंड ग्रेट रूलर अवंती वर्मन अवंती वर्मन की अचीव्मिंट इन्होंने बनाया अवंती पूरा सिटी इन्होंने बनाया इंबेंकमिंट आफ महापदमालेक यानि के गुलर लेक इसके बाद अगला पॉइंट पंडित रतना दर पंडित रतना दर वाज रिस्टोरियन आफ दिस डाइनस्टी ठीक है पंडित रतना दर एक बंदा है वो इस डाइनस्टी का हिस्टोरियन रहा ये बात भी जरूरी है पेपर में आएगा बताओ जी पंडित रतना दर किस डाइनस्टी का रूलर था उत्पाला डेनस्टी का इसी डाइनस्टी का एक रूलर था शंकर वर्मन शंकर वर्मन वाज रूलर आफ दिस डाइनस्टी मैं आपको प्रिसाइज पढ़ा रहा हूं बहुत जादा यूजलस चीज़े नहीं पढ़ रहे हूं शंकर वर्मन वाज रूलर आफ दिस डाइनस्टी और ड्यूरिंग ड्यूरिंग शंकर वर्मन शंकर वर्मन के टाइम कश्मीर में फोर्स्ट लेबर आ गई फोर्स्ट लेबर वाज इंट्रोड्यूज्ड ये बाद आपने याद रखनी है बताओ कश्मीर में किसके टाइम फोर्स्ट लेबर आई फोर्स लेबर को बंदवा मजदूर और बाउंडड लेबर भी बोला जाता है ठीक है? उसके बाद सबसे पहला रूलर अवंती वर्मन फिर कोन आ गया जी? शंकर वर्मन अब शंकर वर्मन का बेटा आएगा सूर्या वर्मन यहां लिखराओ में हैं सूर्या वर्मन वाज रूलर अगलती है कि वाज रूलर नहीं वाज सन आफ शंकर वर्मन सूर्या वर्मन वाज सन आफ शंकर वर्मन और यह जो सूर्या वर्मन था यह D-क्राउन हो गया He was D-क्राउन्ड बाई He was D-क्राउन्ड बाई गुपताग हमने पढ़ा ना किश्वीर में कारकोटा डैनेस्टी उतपाला डैनेस्टी गुपता डैनेस्टी अब उतपाला डैनेस्टी खतम होके क्या बनेगी गुपता डैनेस्टी या गुपता रूल बनेगा ठीक है इसके बाद यहां आपने दो छोटे छोटे पॉइंट्स लिखने हैं पॉइंट नंबर वन उतपाला डैनेस्टी में एक पी-एम हुआ करता था उसका नाम था शेरू शेरू वाज पी-एम आफ दिस डैनेस्टी शेरू वाज पी-एम आफ दिस डैनेस्टी नंबर दो इसी डैनेस्टी में एक बंदा हुआ करता था जो फलड कंट्रोलर था उसका नाम था स्विया स्विया वाज फलड कंट्रोलर एंड इंजीनियर ये बात याद रखिए बताओ शेरू किस डैनेस्टी का प्राइम मिनिस्टर था उत्पालाई डैनेस्टी का स्विया किस डैनेस्टी में फलड कंट्रोलर रहा उत्पालाई डैनेस्टी का अब उत्पाला डैनेस्टी के बाद आएगी गुपता डैनेस्टी चलो अब आप मेरी तरफ देखो पहले कारकोटा डैनेस्टी के बाद उत्पाला डैनेस्टी उत्पाला डैनेस्टी आठ सो पच्पन से लेके 949 AD तक रही उतपाला डैनिस्टी ये हो गया जी U इस U को उल्टा करो तो बन जाएगा बन जाएगा A उतपाला डैनिस्टी फार्म्ड बाई अवंती वर्मन अवंती वर्मन ने क्या बनाया अवंती पूरा इम्बेंकमिंट आफ महा पदमा लेक पंडित रतनादार इनके हिस्टोरियन और कोड़ पॉइट थे इनका बेटा शंकर वर्मन आया जिसके टाइम फोर्स्ट लेबर वाज इंटोड्यूस्ट इसी डाइनस्टी में शेरू प्राइम मिनिस्टर रहा इसी डाइनस्टी में सुया फ्लेड कंट्रोलर रहा ठीक है जी शंकर वर्मन इनका बेटा था और जिसको डी क्राउन कर दिया गुपता आज़री अब लिखो जी गुपता रूल अब लिखो गुपता रूल कारकोटा उतपाला और गुपता गुपता का टाइम पिरेड 949 से लेके 1003 AD तक रहा जनरली ये टाइम पिरेड पेपर में पूछा नहीं जाता है मगर सिंपली आप याद रखना गुपता रूल का फाउंडर कौन था फाउंडर पार्व गुपता गुपता डैनेस्टी का फाउंडर कौन रहा पार्व गुपता लिखो इसी डैनेस्टी में पार्व गुपता का बेटा था सन आफ पार्व गुपता वाज पार्व गुपता के बेटे का नाम था शाम गुपता इनके बेटे का क्या नाम था शाम गुपता और शाम गुपता को खेम राज़ा भी बोला जाता था ये disabled ruler था यनि के इनकी टांगे काम नहीं करती थी बताओ जी किश्मीर का कौन सा disabled ruler था शाम गुपता बेटा किसका था पार्व गुपता का आपको ये एक बार बता उ आपको मेरे चहरे से भी दिखता होगा बड़ा थक जाता हो फिर मैं गर जाता हूँ सो जाता हूँ और ये मेरे सामने अभी मुबाइल पड़ा है तो यहां देखो जी कमेंट भी आ गया मैं आपके सामने पढ़ की बताता हूँ एक बच्चे का है बहुत प्यार बरे कमेंट आते हैं एक बच्चे ने लिखा 17th लेक्चर में प्रबजोध सिंग जी जब वो लेक्चर आप ये पढ़ोगे तो आपको याद आ जाएगा प्रबजोध जी मैं आप ही का कमेंट बढ़ रहा हूँ कि लेक्चर नमबर 18 कहां है तो लेक्चर नमबर 18 यहां है बहुत सारे बच्चों ने इतने प्यार इतनी रिक्वेस्ट की हैं कि ये लेक्चर लाओ लेक्चर लाओ कोचिंग के लिए वहाँ कलास बठा रहे हैं आफिस सेट अप कर रहे हैं तो मैं जरा उदर बीजी था अब वो सेट अप हो गया है थोड़ा सा काम बच गया है वहां पे तो मेरे प्यारे बच्चों आपके लिए लेक्चर आएंगे जैसे आपने स्पोर्ट की है ऐसे ही करते रहना मैं देखना वर्ल्ड जी के जब पढ़ाऊंगा न आपको लगेगा कि किसी बंदे ने आपके साथ मेहनत की है मैं सिर्व यूट्यूबर नहीं हूँ आफ्लाइन टीचर लिए ठीक है चलो ऐसी महबद करते जाओ तो चलिए जी पार्व गुपता के बेटे शाम गुपता जो बंदा था ये डिसेबल डूलर था और पार्व गुपता ने क्या कर दिया एक गलती कर दी ही मैरीड मुझे मालूम है मेरी सारी गलतिया मुझे मालूम है मेरी सारी गलतिया एक महबद कर ली और दूसरा बेपना कर ली और तीसरा तुम से कर ली और चौथा शादी भी कर ली ही मैरीड कुवीन दिदा किस से शादी करी कुवीन दिदा अब आगे चलके इनके फादर भी एक रूलर बनेंगे लोहारा डैनिस्टी के ही मैरीड कुवीन दिदा एक बात आपको मैं बताऊं जब भी जब भी कोई बंदा शादी करेगा ना किसी खुबसूरत लड़की के साथ तब तब उस बंदे पे अटैक होंगे क्या होंगे अटैक क्या मैं जूट बोल रहा हूं नहीं न तो जनाब अगर आपको मेरे पे बरोसा है तो लिखो यहां पे नोट डालके मेहमूद गजनवी मेहमूद गजनवी इन्वेड़ कश्मीर मेहमूद गजनवी इन्वेड़ कश्मीर बताओ जब कश्मीर में मेहमूद गजनवी का इन्वेजन हुआ अटैक हुआ किसकी हुकूमत थी पार्व गुपता के उसकी बीवी कवीन दिद्दा की इनके टाइम कश्मीर में महमूद गजनवी ने इन्वेड किया ठीक है अब ये जो बंदा है ये तो विकलांग रूलर है कवीन दिद्दा ने क्या किया कवीन दिद्दा कवीन दिद्दा ट्रांसफर्ड हर क्राउन अपनी प्रापरटी ट्रांसफर कर दी किसको? अपने बाई के बेटे को ट्रांसफर्ड हर क्राउन किसको? तू संगराम राजा कवीन दिद्दा ने अपनी प्रापरटी किसको दे दी? संगराम राजा को संगराम राजा कौन है? सन आफ हर ब्रदर कौन? उदे राज अब संगराम राजा नही डाइनस्टी बनाएगा लोहारा डाइनस्टी क्या बनाएगा? लोहारा डाइनस्टी एंड क्वीन दिद्दा डाइड दिद्दा डाइड इन 1003 AD दिद्दा जी की हो गई डैथ ठीक है? अब कौन सी डाइनस्टी बच्ची बनी आगे याद करो पहला वाला पेज खोलो कार कोटा डैनस्टी उत्पाला डैनस्टी गुपता डैनस्टी और गुपता डैनस्टी के बाद गुपता डैनस्टी के बाद लोहारा डैनस्टी अब क्या बनेगी? लोहारा डैनस्टी ठीक है जी? लोहारा डैनस्टी लोहारा डैनस्टी का founder कौन होगा फिर founder वोही होगा ना जिसको कवीन दिद्दा ने दी डैनस्टी संगराम राजा ठीक है यह देखो ना यह यह transferred her crown to संगराम राजा तो लोहारा डैनस्टी का founder कौन होगा संगराम राजा ठीक है यह संगराम राजा जो होगा फिर आगे यह क्या करेगा जनाब यह डैनस्टी अपना headquarter बनाएगी लोरन मंडी में लोरन मंडी पुंच में इसी लोहारा डैनस्टी में एक रूलर आएगा इस रूलर का नाम होगा जया सीमा जया सीमा वाज ग्रेट रूलर आफ इस डैनस्टी जया सीमा वाज ग्रेट रूलर आफ इस डैनस्टी यह जया सीमा नाम हमने कब पढ़ा था राज तरंगनी वाज ट्रांसलेटेटेटेटेटेग इंटू याद आगे है 1149 तू 50 A.D. डिूरिंग जया सीमा रूलर आफ लोहारा डेवा फिर इसी डाइनस्टी के एक रूलर बनेगा वनीता देवा वनीता देवा वाज लास्ट और वीक रूलर ठीक है जी तो मैंने आपको पढ़ा दी कारकोटा डेव कश्मीर फिर पढ़ेंगे मुसलिम रूल मुख और फिर आगे स्टार्ट हो जाएगी मॉडरन कश्मीर कश्मीर पढ़के मैं आपको वर्क जीके पढ़ाऊंगा very important topics Asian Games, Olympic Games Crickets, Kabaddi यह सब कीज़ें पढ़े हिए Rivers, दुनिया के Rivers दुनिया की Lakes सब कीज़ें पढ़े हिए आज क्या पीजोड इतना ही रखते हैं Thank you God